विवाद हुआ तो आप सफाई दे रहे हो कि नहीं नहीं और भी लोग ऐसे बोलते हैं, और उस पर भी नहीं माने लोग तो कहने लगे अच्छा बाबा गलती होगी। तो देखो हकीकत तो ये है कि गलती नहीं हुई है, सच तो ये है कि इस तरह के डायलॉग रखते वक्त आपको अच्छे से पता था कि इससे फिल्म में मसाला तो ऐड हो जाएगा, जनता हंसेगी भी, क्योंकि इस देश की सनातनी जनता को तो वैसे भी सालों से अपने धर्म का मजाक उड़ता देखने की आदत है। इसी तरह फिल्म में ग्लैमर ऐड करने के लिए आप माता सीता को शोल्डरलेस कपड़ों में दिखाते हो, विभीषण की पत्नी को तो आप एकता कपूर के किसी सीरियल की कैरेक्टर की तरह पेश कर देते हो। मतलब मेरी समझ से तो परे है कि रामायण पर फिल्म बनाते वक्त कोई ऐसा कैसे सोच सकता है। उस पर भी जब इतनी बुराई की जाए तो बजाय अपनी गलती मानने के बुराई करने वालों पर ही सवाल खड़े करने लगते हैं। जनता का सम्मान करिए। अगला पॉइंट यही है कि आप सड़क के किनारे अगर किसी रेड़ी पर गोलगप्पा भी खाने जाते हो ना, तो उस रेड़ी पर भी लिखा होता है कि ग्राहक ही भगवान है। कहते हैं कि जनता ही जनार्दन है, मगर मुझे समझ नहीं आता कि कुछ हॉलीवुड वाले जनता को हमेशा मूर्ख समझने पर क्यों तुले हैं। फिल्म का जब ट्रेलर लोगों को अच्छा नहीं लगा तो उसे फिल्म के खिलाफ साजिश बताया गया। फिल्म से जुड़ी हर नेगेटिव खबर मीडिया से हटवाई गई। फिल्म के डायलॉग्स और बाकी चीजों पर जब कंट्रोवर्सी हुई तो फिल्म से जुड़े लोग पहले दो दिन तो उस क्रिटिसिज्म को भाव देने को तैयार ही नहीं थे। फिल्म से जुड़े बाकी लोग भी क्रिटिसिज्म पर कुछ न बोलकर उसकी फर्स्ट डे कलेक्शन के पोस्टर शेयर करके मानो लोगों को चिढ़ा रहे थे कि तुम्हारी बातों से घंटा फर्क नहीं पड़ता, तुम जो बोल रहे हो बोलते रहो, अपनी तो फिल्म कमा रही है। इन लोगों के इसी बिहेवियर से जनता को और गुस्सा आया और इसी को अंग्रेजी में इंसल्ट टू इंजरी कहते हैं। हनुमान जी के डायलॉग्स पर तो विवाद हुआ, लेकिन जब उस पर राइटर साहब से बात की गई तो कहने लगे कि आप मुद्दे को भटका रहे हो। उन्होंने तो यहां तक कह दिया कि हनुमान जी भगवान नहीं बल्कि भक्त हैं। ये सारी बातें इसलिए बतानी पड़ रही क्योंकि फिल्म से जुड़े कुछ लोग शुरू से लेकर एंड तक क्रिटिसिज्म को लेकर डिनायल मोड में रहे। वो इस तरह बिहेव कर रहे थे मानो जनता ही मूर्ख है, उसी में अक्ल नहीं है, सारी दुनिया उसकी दुश्मन है। वो तो जब चीजें ज्यादा हाथ से निकल गई ना तब उन्हें समझ में आया कि भाई कुछ ज्यादा ही रायता फैल गया है। उसके बाद ही डायलॉग बदलने की बात की गई। मगर इससे फिल्म मेकर्स का एरोगेंस दिखाई देता है। इससे लगता है कि उन्हें अभी भी ये समझ में नहीं आया कि आप सोशल मीडिया की ताकत को इग्नोर नहीं कर सकते। वो सोशल मीडिया जिसे आप मेन स्ट्रीम मीडिया की तरह पैसे देकर मैनेज नहीं कर सकते। जनता की असल आवाज इसी सोशल मीडिया के जरिए ही दुनिया तक पहुंचती है और ये सोशल मीडिया इतना बड़ा हो गया है कि दुनिया की कोई ताकत इसे इग्नोर नहीं कर सकती। इससे सबक यह है कि अगर एक भी आदमी कुछ कह रहा है तो आप उसे ध्यान से सुनिए, उसे यह कहकर खारिज मत कर दीजिए कि उसका कोई एजेंडा होगा, वो किसी खास आइडियोलॉजी से मोटिवेटेड होगा। और उससे भी बड़ी चीज ये है कि अगर आप वाकई बार बार सफाई देने की एम्बेरसमेंट से बचना चाहते हो तो फिल्म को स्टार्ट करने से पहले हर चीज पर अच्छे से थॉट they लो, अपने सर्कल के बाहर के लोगों से भी उसकी राय ले लो, ताकि बाद में आप ही को शर्मिंदा न होना पड़े। I hope Adipurush को लेकर पिछले कुछ दिनों में जितनी भी कंट्रोवर्सी हुई है उससे बाकी मेकर्स को भी एक लर्निंग मिली होगी। उन्हें भी पता चला होगा कि वो इस देश की जनता को धार्मिक कंटेंट दिखाने के नाम पर फॉर ग्रांटेड नहीं ले सकते, क्रिएटिव फ्रीडम के नाम पर लोगों की भावनाओं का तमाशा नहीं बना सकते, फिल्म को कमर्शियल बनाने के लिए कंटेंट को बाजारू नहीं बना सकते। मुझे पूरी उम्मीद है कि इससे बाकी मेकर्स ने भी सबक लिया होगा और आगे से ऐसे टॉपिक पर फिल्म बनाते वक्त तो वो ऐसी गलती नहीं करेंगे।